हेलो स्टूडेंट्स, हम by और with इन दोनों प्रीपोजिशंस का यूज़ यह बताने के लिए करते हैं कि कोई व्यक्ति किसी कार्य को कैसे करता है। लेकिन जब हम इन दोनों शब्दों का यूज़ करते हैं तो इनके प्रयोग में काफ़ी अंतर होता है। हम by का यूज़ तब करते हैं जब हम यह बताना चाहें कि कोई व्यक्ति किसी कार्य को किसी दूसरे कार्य की मदद से करता है, और हम with का यूज़ तब करते हैं जब हम यह बताना चाहें कि कोई व्यक्ति किसी कार्य को किसी ऑब्जेक्ट की मदद से करता है। ओके, तो ये इन दोनों में डिफरेंस होता है। तो चलिए कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं, इन एग्जाम्पल्स के द्वारा समझते हैं कि इन दोनों में ये अंतर किस प्रकार होता है। तो फर्स्ट एग्जाम्पल देखिए, I killed the spider by hitting it. तो यहाँ पर मैंने स्पाइडर को मारा, लेकिन कैसे मारा? By hitting it. तो मैंने स्पाइडर को किस एक्शन की मदद से मारा? इसको हिट करके। तो यहाँ पे मैं by के बाद लिखूँगा हिटिंग it, क्योंकि ये वर्ब है इसलिए by के बाद ये जो वर्ब यूज करते हैं तो इसमें हम I N G use करते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है I killed the spider with a stick, कि मैंने स्पाइडर को मारा, किस कैसे मारा? With ए stick, एक स्टिक की मदद से। तो यहाँ पर स्पाइडर को मारने के लिए मैंने कोई दूसरे एक्शन की मदद नहीं ली, बल्कि स्पाइडर को मारने के लिए मैंने एक ऑब्जेक्ट का यूज किया है, और वो ऑब्जेक्ट क्या है? स्टिक। तो इसलिए यहाँ पे with का यूज हुआ है। तो जब भी हम कोई कार्य करते हैं तो वो कार्य हमने कैसे किया या हम उस कार्य को कैसे करते हैं, अगर हम उस कार्य को किसी एक्शन की मदद से करते हैं तो हम by use करेंगे और by के बाद जो वर्ब यूज करेंगे उसके साथ I N G लगेगा। लेकिन अगर हम किसी कार्य को किसी ऑब्जेक्ट या किसी टूल की मदद से करते हैं तो हम with का यूज करते हैं और with के बाद एक नाउन लगेगा। लेकिन दोनों ही कंडीशंस में ये जो फ्रेजेस बनती हैं by और with, ठीक है, by के बाद वर्ब और with के बाद नाउन, ये दोनों ही जो ये जो दोनों ही फ्रेजेस बनती हैं दोनों तरह से ये हाउ का आंसर बनती है। जैसे I killed the spider, मैंने स्पाइडर को मारा, हाउ कैसे मारा? By hitting it. I killed the spider with a stick, तो कैसे मारा? With a stick. बस आपको याद रखना है कि अगर आप किसी कार्य को किसी दूसरे कार्य की मदद से करते हैं तो वहाँ आपको by use करना है, by के बाद वर्ब आएगी, उसके उस वर्ब के साथ हम I N G लगाएंगे। और अगर हम किसी कार्य को किसी टूल या किसी ऑब्जेक्ट की मदद से करते हैं तो हम with use करेंगे और with के बाद कोई नाउन का प्रयोग होगा। अगर हम by और with, जैसे हमने अभी देखा कि by और with का यूज हम किसी कार्य को करने के लिए कैसे करते हैं, तो ऐसे केसेस में by और with इन दोनों का जो अपोजिट होता है वो होता है Without. चलिए कुछ एग्जांपल्स लेते हैं। जैसे I killed the snake by hitting it मैंने स्नेक को मारा, कैसे मारा? बाई हिटिंग इट लेकिन यहाँ पे अगर इस बाई के अपोजिट को देखा जाए, इस अगर मैं बाई का अपोजिट वर्ड यहाँ पे यूज़ करूँ तो सेंटेंस देखिए it was killed to kill the snake without hitting it तो यहाँ पे विदाउट का यूज़ हुआ है। तो यहाँ पे बाई का अपोजिट क्या हुआ? विदाउट नेक्स्ट एग्जांपल देखिए we will have to get it out with a screwdriver हमें इस, हमें इसको एक स्क्रू ड्राइवर की, एक screwdriver की मदद से बाहर निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे with a screwdriver use हुआ है, लेकिन अगर मैं इस सेंटेंस का अपोजिट सेंटेंस यूज़ करूँ, जैसे we can't get it without a screwdriver हम इसको बिना screwdriver के बाहर नहीं निकाल सकते। तो यहाँ पे भी विद का अपोजिट क्या है? विदाउट तो इस तरह से बाई और विद इन दोनों का अगर अपोजिट देखा जाए तो इनके अपोजिट के तौर पर हम विदाउट वर्ड का यूज़ करते हैं। इसके अलावा बाई का यूज़ हम मीन्स ऑफ़ ट्रांसपोर्ट को रेफर करने के लिए भी करते हैं, जैसे by bus by train etcetera passive clauses में बाई का यूज़ हम एक एजेंट को इंट्रोड्यूस करने के लिए करते हैं। और ये एजेंट कौन होता है? एजेंट वो पर्सन या वो थिंग होती है जो किसी कार्य के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। जैसे I was interviewed by three directors मेरा थ्री डायरेक्टर्स के द्वारा इंटरव्यू लिया गया। अर्थात <clears throat> एक्शन क्या हुआ? इंटरव्यू लिया गया। अब इंटरव्यू के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल था? थ्री डायरेक्टर्स और ये बाई के बाद लिखा हुआ है। तो बाई के बाद ये थ्री डायरेक्टर्स लिखा हुआ है, इसको क्या कहेंगे हम? एजेंट तो एजेंट से पहले हम बाई यूज़ करते हैं। और ये एजेंट कौन होता है? वो पर्सन और थिंग जो किसी कार्य के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो यहाँ पे जो डायरेक्टर्स है वो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? इंटरव्यू के लिए। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट एग्जांपल में my car was damaged by a falling branch मेरी जो कार थी वो डैमेज हो गई बाई ए फॉलिंग ब्रांच तो यहाँ पे एक्शन क्या हुआ? डैमेज होना। अब डैमेज होने के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन था? ये ब्रांच ठीक है? तो यहाँ पर भी बाई के बाद ये फॉलिंग ब्रांच जो लिखी गई है, ये क्या है? ये यहाँ पे एजेंट है। We generally prefer with to refer to a tool or instrument used by somebody. देखिए, दो एग्जाम्पल्स देखिए। अगर मैं कहता हूँ he was killed by a heavy stone तो इस सेंटेंस में एक्शन क्या हुआ? किल्ड ये passive क्लोज है। passive क्लोज कैसे कैसे पहचाने ये एक पॉइंट मैं आपको यहाँ पे और बता देता हूँ कि बी वर्ब के बाद जो वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है तो ये जो स्ट्रक्चर होता है, जहाँ भी आपको मिलता है तो ये passive क्लोज बनाता है मीन्स पैसिव वर्ब होती है ये। ठीक है? तो यहाँ पर भी इस सेंटेंस में वाज किल्ड देखिए ये बी की फॉर्म है और ये यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म है तो ये पैसिव स्ट्रक्चर है। तो पैसिव स्ट्रक्चर में हम by use करते हैं और by के बाद ये जो होता है ये एजेंट होता है, ठीक है। तो he was killed by a heavy stone means कि एक stone fell and killed him, मतलब ये जो स्टोन है ये इसको मारने के लिए रिस्पॉन्सिबल था, मीन्स ये स्टोन इस पर गिर गया और इसको मार दिया। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, he was killed with a heavy stone. अगर हम by की जगह with use कर देते हैं तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि somebody used a stone to kill him, भाई किसी व्यक्ति ने स्टोन यूज किया उसको मारने के लिए। क्योंकि with का यूज हम तब करते हैं जब हम किसी, जब कोई कार्य किया जाता है और उस कार्य को करने के लिए किसी ऑब्जेक्ट का यूज किया जाता है। तो with ए हैवी स्टोन लिखेंगे तो किसी पर्सन ने इस ऑब्जेक्ट को यूज किया मारने के लिए, किसको मारने के लिए, इसको। तो thanks for watching this video, happy learning, bye bye.